गुड मॉर्निंग स्टूडेंट आज हम करेंगे सेक्शन सी का थर्ड चैप्टर भोली। तो इनके जो राइटर हैं वो है के ए अब्बास। क्या है नाम? के ए अब्बास। सबसे पहले हम छोटी सी स्टोरी पढ़ लेंगे कि ये क्या लेसन क्या है, जैसे क्या इस लेसन में मेन क्या चीज़ है। तो बेटा शुरू करते हैं। जैसे ये कहानी, एक कहानी एक लड़की भोली पर प्रकाश डालती है। ये जो स्टोरी है भोली पर प्रकाश डालती है। भोली कौन है? एक लड़की है। भोली का अर्थ है सीधी लड़की। वह गांव के नंबरदार रामलाल की बेटी थी। जब वह केवल दस महीने की थी तो वह चारपाई से गिर गई। ठीक है, उससे उसके मस्तिष्क, मस्तिष्क मतलब होता है दिमाग का कुछ भाग क्या हो गया, नष्ट हो गया। जब वह दो वर्ष की थी उसे चेचक हो गया। वह हकला हकलाती थी और दूसरे बच्चे उसका मजाक उड़ाते थे। उसके पिता को उसकी बहुत चिंता थी। वह ना तो बुद्धिमान थी और ना सुंदर। उसे स्कूल भेजा गया। उनकी अध्यापिका उसका साहस बढ़ाती थी। तो जब वो स्कूल जाए गया जाया करती थी तो उसके जो अध्यापक है उसको बहुत मोटिवेट किया करते थे। ठीक है, रामलाल ने भोली का विवाह विशंबर नाथ के साथ करने का फैसला किया, जो कि एक बूढ़ा व्यक्ति था। उसने पाँच हजार रुपये की दहेज के रूप में मांग की। भोली ने उससे विवाह करने से इनकार कर दिया। एक बूढ़ा औरत से बूढ़ा बूढ़ी औरत ने उसे मतलब भोली को निर्लज मतलब बेशर्म कहा। जब उसने इनकार कर दिया कि मैंने मैरिज नहीं करनी बूढ़े आदमी के साथ, तो जो औरतें होती थी पिछले समय की ज़माने की, तो वो कहती कि तू बेशर्म है क्योंकि तूने नाम ना कर दिया अपने पिता के सामने, तूने शादी करने के लिए ना कर दिया। ठीक है, रामलाल ने भोली से कहा कि अब कोई उसे विवाह नहीं करेगा। उसने अपने पिता को चिंता ना करने के लिए कहा। उसने अपने पिता से कहा कि वह बुढ़ापे में भी उनकी सेवा करेगी। इससे उसने सही फैसले मतलब उस, उसके सही फैसले ने उसका सम्मान और समाज में बढ़ा दिया। मतलब जो उसने डिसीजन लिया था वो उसके साथ उनकी इज्जत जो थी और भी समाज में बढ़ गई। ठीक है, अब है हमारे इसके हमने करना है मीनिंग ऑफ डिफ़िकल्ट वर्ड। बेटा जो डिफ़िकल्ट वर्ड है इसके ज़रूर आपने मीनिंग जो है करके जाने हैं। जैसे लिखा है सिंपल टोन, तो इसका मतलब है एक सिंपल पर्सन, मतलब सीधा साधा। ठीक है, पोक मार्क मतलब मार्क्स ऑफ स्मॉल पॉक्स मतलब चेचक के दाग। ठीक है, डाउन कास्ट लुकिंग डाउनवर्ड मतलब नीची नज़रों से।
लुकिंग डाउनवर्ड मतलब नीची नज़रों से। आगे है मिमिक, मिमिक का मतलब होता है कॉपी करना, नकल करना। आगे है orchard, orchard golden of fruit मतलब बगीचा। आगे है हमारा ट्रिम्फेट, तो इसका मतलब है विक्ट्री मतलब विजेता, ठीक है। परमानेंटली फॉर गुड मतलब सदा के लिए। आगे है फ्राइटेंड मतलब ए फियर्ड, ए फियर्ड, ठीक है, डरा, डरा हुआ, ठीक है। इसके बाद हमारा आ जाता है, पहले फेस जो है हमारा पेज सेट कर लेते हैं बेटा। इसके बाद हमारा आता है फैशनेट, तो इसका है अट्रैक्टेड, आकर्षित हो किया। आगे है गया अफेक्शनेटली मतलब लविंग, लविंगली, प्यारा मतलब प्यार से। आगे है हमारा अपीसियस, ठीक है, इसका मतलब होली। आगे है कंटेम्पलेट, टू थिंक डीपली मतलब डूंघाई से सोचना। मास्टरपीस, बेस्ट पीस मतलब सबसे बढ़िया कलाकृति। आगे है सर्टेनली, डेफिनेटली, जरूर मतलब अवश्य ही। आगे है कंसिडरेट मतलब थॉटफुल मतलब विचारशील, ठीक है। आपने ये वाले वर्ड जो है ज़रूर याद करके जाना है बेटा। और अब हम इसके एमसीक्यू करेंगे, तो स्टार्ट करते हैं बेटा जी। फर्स्ट में है what was the real name of Bholi. Bholi का रियल नेम क्या था, आपने बोलना सुलेखा, ठीक है। What kind of girl was Bholi, किस तरह की लड़की थी वो? निगलेक्टेड मतलब बहुत शर्मीली, भोली भाली, कोई उसको क्लेवर नहीं थी कहने का मतलब, ठीक है। Tehsildar come to the village from the coming of school, क्या आपने क्या आंसर देना है? Tehsildar come to the village for the opening of school, school खोलने और स्कूल की ओपनिंग कर लिया गया था ना विलेज पे तहसीलदार, ठीक है। The old woman called Bholi dash, जब उसने इनकार कर दिया शादी के लिए तो जो ओल्ड वुमेन थी उसने भोली को क्या बोला? शेमलेस मतलब बेशर्म, ठीक है। आगे Bholi teacher dash her motivated, motivate करती थी भोली को, ठीक है, उसकी टीचर जो थी। इसके बाद है Bishambar was a dash man, तो आपने बोला सेमलेस, वो भी तो ऐसा ही था जो, जो अपने से छोटी उम्र के साथ लड़के के साथ मैरिज करने वाला था, ठीक है। Bholi recognised her confidence due to dash, आपने बोलना एजुकेशन, ठीक है, अपना कॉन्फिडेंस पढ़ लिख के बढ़ाना चाहती थी। आगे है हमारा Eight Ramlal was dash the Ramlal was the dash of Bholi. Ramlal कौन थे? भोली के फादर। आपने बोलना father. Ramlal was worried about dash Bholi. How many sibling did Bholi have? मतलब कितने बहन भाई थे? आपने बोलना six. Why did the tehsildar come to the village? आपने बोलना है to perform the opening ceremony of the primary school. ठीक है, आगे है ट्वेल्व हमारा। At the age of two Bholi had an attack of small pox. जब वो दो साल की थी तो उसको कौन सी बीमारी हुई थी? क्या हुआ था? स्मॉल पॉक्स हुआ था। Bishambar demanded dash rupee as dowry. कितने उसने मांगे थे पैसे? आपने बोला फाइव थाउजेंड। दहेज में कितने फाइव मांगे, कितने पैसे मांगे थे बिशंबर ने? फाइव थाउजेंड। ठीक है बेटा। Bholi had dash sister. Bholi की कितनी सिस्टर थी? आपने बोला थ्री, क्योंकि तीन भाई और तीन बहनें थी ना उनकी, तो आपने बोलना थ्री सिस्टर। ठीक है, आगे है what did Ramlal do. Ramlal ने क्या किया? What did Ramlal do, तो आपने आंसर देना है इसका वाज ए लंबरदार, नंबरदार। ठीक है, क्या है मतलब क्या करते हैं, कौन मतलब क्या चीज़, रामलाल कौन है? लंबरदार। ठीक है, why did Bholi refuse to marry Bishambar? क्यों बार बार बिशंबर को वो रिफ्यूज़ कर देती है? आपने बोला he was very greedy, क्योंकि वो बहुत लालची था। What was the Bholi's near real name? आपने बोलना Sulekha. How many sibling did Bholi have? आपने बोलना three brother and three sister. ठीक है, इसके बाद है Bholi had dash brother and dash sister, three brother and three sister. Bholi had dash sister, आपने बोलना three. Ramlal was the dash of the village, आपने बोलना लंबरदार। ठीक है, Ramlal was a dash official, आपने बोलना गवर्नमेंट। ठीक है, आगे है हमारा who did Bishambar come to marry, तो आपने बोला Sulekha. Ramlal the Nambardar of the village had dash children, आपने बोलना सेवन। आप यहाँ पे क्या है, हाँ, Ramlal the Nambardar of the village had dash children, seven.
आगे है Bishambar Nath is dash a rich grocer. ठीक है, क्या है? A rich grocer. Bollywood dash while seeking, आपने बोलना स्टैम्बर। आगे है Ramlal had not to disobey the tehsildar, आपने बोला courage. Bholi's teacher was dash with the Bholi's behaviour, आपने बोलना सेटिस्फाइड। ठीक है बेटा, इस तरह ये हमारा सारे लेसन कंप्लीट हो गए हैं। हमारी पोइम्स, लेसन और जो स्टार्टिंग वाले लेसन सेक्शन ए में आने वाले थे वो भी और बी वाले, सी वाले सारे कंप्लीट हो गए हैं। नेक्स्ट वीडियो में हम इसकी ग्रामर वर्क शुरू करेंगे। तो बेटा आप अच्छी तरह से मेरी वीडियो देखना और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना ताकि आपको ज़्यादा फ़ायदा हो सके वीडियोस का। ठीक है बेटा, नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं। Take care.